जय हिंद दोस्तों, आज का जो वीडियो रहने वाला है वो N V S miscellaneous art की जितनी भी cut off होंगे कैटेगरी वाइज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों के 120 स्कोर्स में से यदि आपके इतने मार्क्स हैं तो आप लोगों का जो इंटरव्यू के लिए कॉल जो है आ सकता है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ के लिए आश्वस्त करना चाहता हूँ कि जो मैं आज स्कोर, जो मैं cut off जो जारी कर रहा हूँ, बता रहा हूँ अपने चैनल के माध्यम से, सबसे पहले चीज़ है कि जो 2019 में जो पिछले वर्ष एग्ज़ाम जो हुए थे NVS के, उसके एनालिसिस करके और साथ ही साथ उनकी वैकेंसीज़ और प्लस इस साल की जो वैकेंसीज़ है और जितने भी कैंडिडेट जो अपीयर हुए थे उनके मार्क्स और निगेटिव मार्क्स, इन सभी के जो सापेक्ष जो आज मैं cut off रखने वाला हूँ, यह एकदम स्टिक नहीं है, बट मैं बता सकता हूँ इतनी गारंटी है और इतना एक्सपीरियंस है, तजुर्बा है मेरा कि मैं आप लोगों को बता सकता हूँ कि 2-3% ऊपर नीचे हो सकता है, 5% भी नहीं होगा, 2 टू 3% केवल ऊपर और नीचे होगा। ठीक है, देखिए पिछले जो एग्ज़ाम हुए थे, जो, आ, आ, जो 2019 में जो एग्ज़ाम हुए थे उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं था, बट इस बार जो है नेगेटिव मार्किंग है और क्वालिफाइंग पेपर्स में भी नेगेटिव मार्किंग है। तो इसलिए जो है इस बार का जो cut off जाएगा फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बता दूं, आज मैं ARTS के बारे में ही बताऊंगा क्योंकि ARTS के जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं सबसे ज़्यादा पोल जो है ARTS का ही आया था मेरे पास। तो इसलिए मैं सबसे पहला जो मैंने, मेरी भी होल सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं उन कैंडिडेट्स का सबसे पहले रिस्पॉन्स करूं जिनका जो है पार्टिसिपेशन सबसे ज़्यादा है। ठीक है, हालांकि मैं एक एक करके सभी सब्जेक्ट्स का मैं बनाऊंगा, बताऊंगा। ठीक है, मुझे भी थोड़ा टाइम लगता है एनालिसिस करने में, मेरे पास भी और भी थीसिस के काम होते हैं जिसके कारण मेरे पास टाइम नहीं मिलता है कि मैं सब, सब सारा दिन जो है यूट्यूबर में ही बनने ही रहूँ। तो सबसे पहले आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि NVS miscellaneous जो आर्ट, जो स्कोर हैं 120 में से देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छा जो स्कोर हुआ होगा वो 80 प्लस जाएगा। ठीक है, जो सबसे बेस्ट जो स्कोर होगा वो 80 प्लस जाएगा। और, और तो और मैं बता दूं कि जितने भी एग्ज़ाम इस बार दिए थे, देखिए पेपर जो था, लेवल जो था, हालांकि जो है मॉडरेट लेवल था, कोई ज़्यादा टफ नहीं था। अगर सब्जेक्ट्स की बात करें तो, अ, अगर हम बात करें इंग्लिश और हिंदी की और रीजनल लैंग्वेज की, देखिए हिंदी तो इजी थी, हिंदी में मैक्सिमम लोग जो है पास हैं। ठीक है, इंग्लिश में थोड़ा लोग जो है इसमें अटक रहे हैं। अ, जैसा कि आप लोगों के कमेंट्स के माध्यम से मुझे पता चल रहा है कि इंग्लिश में बहुत सारे कैंडिडेट जो है लटक गए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, अभी भी आगामी जो परीक्षाएं अभी आने वाली हैं, kvs की है, बहुत बम्पर वैकेंसी आई हुई है, इसमें आप लोग अपना अपना जो है, अ, बेस्ट दीजिए और वहाँ पर टीचर बनिए, वो भी एक तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं एक चीज़ बता दूँ आपको कि ड्यू टू नेगेटिव मार्किंग जो है इस बार जो मेरिट का जो पैटर्न होगा आपको देखने को मिलेगा, एकदम ड्रास्टिकली जो है चेंज देखने को मिलेगा।
और वैकेंसीज़ की बात कर लें तो वैकेंसीज़ देखिए फ्रेंड्स, जो नॉर्थ ईस्ट की है उसमें चौदह वैकेंसीज़ थी टोटल ARTS में, ठीक है। और इस बार जो है डायरेक्ट जो रिक्रूटमेंट था, जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो आ, जो ARTS की जो वैकेंसीज थी, यहाँ पे मिसलेनियस टीचर्स की जो ARTS की जो वैकेंसी थी, आप देख सकते हो यहाँ पर टोटल जो वैकेंसीज थी फोर्टी थ्री थी, ठीक है। तो फोर्टी थ्री जो वैकेंसीज थी वो वो ARTS की थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फोर्टी थ्री जो वैकेंसीज थी वो ARTS की थी, जिसमें से यूआर कैटेगरी की उन्नीस थी और चार ईडब्ल्यूएस की थी और इलेवन जो है ओबीसी की थी और छः जो था एससी का था और एसटी का था थ्री, ठीक है। इस तरीके से आप इनको भी इग्नोर नहीं कर सकते हो। विजुअली इम्पेयर्ड जो है उनका एक था और अदर्स के लिए एक था, ठीक है। यहाँ पर आप, मैं एक चीज़ बता दूँ आप लोगों को, जैसा कि मेरा जो एनालिसिस है और जो प्रीवियस ईयर्स के जो cut off थे और इस बार का अगर मैं बता दूँ तो आपका जो cut off जो है इस प्रकार से जाने की संभावना है, ठीक है। देखिए जैसा कि मैं बता दूँ कि जितने भी मैक्सिमम जो कैंडिडेट्स हैं वो मैक्सिमम जो कैंडिडेट जिनका स्कोर जो है वो सबसे ज़्यादा जो लाई कर रहा है वो सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव के बीच में लाई कर रहा है, फिफ्टी टू परसेंट्स का, ठीक है। और सेवेंटी सिक्स से एट्टी के बीच में जो है केवल ट्वेल्व परसेंट जो है कैंडिडेट जो है लाई कर रहे हैं और एटी वन से नाइन्टी के बीच में जो कैंडिडेट्स हैं वो एटीन परसेंट्स हैं और तो और नाइन्टी वन से नाइन्टी फाइव के बीच में जो है नाइन परसेंट्स हैं और नाइन्टी सिक्स एंड एबव जो है टेन परसेंट्स हैं, ठीक है। यह था आप लोगों का जो था पोलिंग के माध्यम से जैसा कि इन्फॉर्मेशन मिला है। देखिए फ्रेंड्स, जो मेरा ओपिनियन है और जो मेरा एनालिसिस है, आप लोगों को मैं बता दूं कि जितने भी कैंडिडेट्स अगर यूआर कैटेगरी में आप हो, ठीक है, यदि आपने 80 के अराउंड पाया है, ठीक है, प्लस माइनस यहाँ पर टू हो सकता है, प्लस माइनस टू हो सकता है, 80 के अराउंड अगर आपके हैं यूआर कैटेगरी में, then you will get hundred percent call for interview, ठीक है, you can prepare yourself for interview, ठीक है। अगर हम बात करें ओबीसी कैटेगरी की, ठीक है, तो ओबीसी कैटेगरी में यदि आपका जो है मार्क्स जो है 75 प्लस माइनस टू है, यानी कि 75 प्लस हैं यदि आप, तो आप 100 परसेंट जो है आपका जो इंटरव्यू के लिए जो कॉल होगा 100 परसेंट होगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो एससी कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी का जो जाएगा cut off seventy minus two जा सकता है, प्लस नहीं होगा, इसमें सिक्सटी एट जा सकता है, सिक्सटी एट प्लस मतलब सेवेंटी टू प्लस नहीं जा सकता, सिक्सटी एट से सेवेंटी के बीच में ही रहने वाला है। नेक्स्ट अगर हम बात करें एसटी की, तो एसटी की cut off जो जाएगा वो सिक्सटी फाइव जाएगा और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की जो cut off जाएगी वो जाएगा सेवेंटी टू, ठीक है। यदि आपके इतने मार्क्स स्कोर अगर आपके हैं, फिर से मैं आप लोगों को बता दूं कि यदि आप लोगों के मार्क्स जो है यूआर कैटेगरी में 80 प्लस है तो आप 100% इंटरव्यू के लिए कॉल आपका आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो मैं आप लोगों को cut off बताया हूँ, देखिए आप लोग एकदम स्टिक मत हो जाइए कि सर आपने तो इतना बोला था लेकिन इतना cut off चला गया, ऐसा नहीं है। मैं बता दूं कि जो पेपर का पैटर्न था और नेगेटिव मार्किंग इस बार जो था और जो इंग्लिश और हिंदी में जो क्वालिफाइंग नेचर का जो क्वेश्चंस थे उससे जो है इस बार मेरिट जो है थोड़ी कम जाने की पूर्ण संभावना है, ठीक है। इसलिए आप लोग आश्वस्त रहिए। अगर आपके इतने मार्क्स हैं तो वेल एंड गुड, आप लोग इंटरव्यू की अभी से प्रिपरेशन थोड़ा बहुत करते रहिए और क्या क्या करना है आपको इंटरव्यू में, कैसी तैयारी करनी है और क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या जवाब देना है, ऑल डूज एंड डोंट्स जो है मेरे इसी प्लेलिस्ट में आप जाकर आप देख सकते हो, ठीक है। मेरा जो इंटरव्यू का जो एक्सपीरियंस है बहुत वाइड एक्सपीरियंस है और मैंने NVS का इंटरव्यू भी दिया था, तो out of 200 I score one eighty one eighty marks, ठीक है। ये सबसे बेस्ट इंटरव्यू मेरा था और मुझे पता है कि इंटरव्यू में क्या-क्या क्वेश्चन जो है कैसे पूछे जाते हैं और आपको क्या जो है आंसर्स कैसे देने हैं, ठीक है। तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हो। यदि वीडियो पसंद आया हो और आपकी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे इंटीमेट कर सकते हैं और अपने क्वेरी को रिजॉल्व कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, यदि अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। यदि वीडियो पसंद आया तो please like it. Thanks for watching friends, have a nice time.